काली मंदिर घाट, दरभंगा हाउस, काली मंदिर, Patna, बिहार। यह दृश्य आप देख रहे हैं Amritnidhi News यूट्यूब Patna की ओर से। काली मंदिर घाट, जो कि दरभंगा हाउस काली मंदिर घाट के नाम से प्रसिद्ध है, और इस घाट से गंगा नदी अब लगभग विलुप्त ही हो चुकी है, या यहाँ से रूठ कर आगे चली गई है कृष्णा घाट की ओर। और यहाँ जो है नाला की तरह पानी भरी है, गंगा जल नहीं है। और मिलते हैं बिहार की Lata Mangeshkar, जो कि अपनी समस्याओं के कारण बहुत ही दुखी है। आइए मिलते हैं। नमस्ते माता जी।
खुश रहो बाबू।
माता जी अपना नाम बताएंगे?
मेरा नाम Purnima Devi है।
जी
मैं सेंट्रल गवर्नमेंट का प्रोग्राम करती थी, नाट्यश्री संस्था, हाँ, उसका मैं गायिका हूँ।
जी।
हाँ, दिल्ली का रजिस्टर्ड आर्टिस्ट हूँ मैं। हाँ, मैं 95 में ऑल ओवर इंडिया का कंपटीशन हुआ था, उसमें सर्वप्रथम महिला बिहार का मैं ही हूँ, यही ठैया टिकुली हेराई गई रे दैया गाने वाली शख्स। हमको क्या मिला? ऑल ओवर इंडिया में हम निकल गए, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट अपना सील ले गया। इस गरीब को क्या मिला? कुछ नहीं। आज तक मैं इतना कष्ट झेलते हुए, एक इंडिया लेवल का कलाकार होते हुए, इतना कष्ट झेलते हुए आज काली घाट, हाँ, गंगा का किनारे मैं बैठी हूँ, हारमोनियम बजा करके गाती हूँ। मेरा खाने का कोई वो नहीं है। हाँ, जो मेरा पब्लिक, मेरा बाल बच्चा हमको दान करे, उसी में मैं संतुष्टि करके रह रहा। लेकिन आज ना बिहार गवर्नमेंट ना सेंट्रल गवर्नमेंट इस गरीब कलाकार के ऊपर दया नहीं कर रही है। ETV Bihar में दिखाया गया था कि Purnima Devi को सांसद, हाँ, ने 1 लाख रुपया डोनेट किया, तो आज तक तो इस गरीब को नहीं मिला।
यह जो है ETV पर कब दिखाया गया था जो कि आपको 1 लाख रुपया अनुदान करने का किसी सांसद ने ये घोषणा की थी?
या कोई गीता देवी ने क्या, कौन संस्था था इधर?
किस साल? पिछले साल 2017 में?
नहीं, यही एक महीना आगे।
तब एक महीना इसी साल 2018 में।
हाँ हाँ,
ओ, ये तो जांच का विषय है कि किस सांसद ने आपको घोषणा किया कि आपको 1 लाख रुपए का अनुदान दिया जाएगा, और अगर घोषणा किया गया तो अभी तक आपको क्यों नहीं मिला वो अनुदान? अगर उसे घोषणा करना था तो फिर एक दुखी गायिका को क्यों इस तरह से और दुखी करने का प्रयास किया गया किसी सांसद के द्वारा?
ये तो हम क्या बतावें, हम तो गरीब हूँ, गरीब कलाकार हूँ।
ये ऐसा मजाक क्यों किया गया?
हाँ, हम इस बूढ़ी से, हाँ, इतना उम्र दराज होते हुए आज मैं गा रही हूँ। आज मेरा कोई कमा के खिलाने वाला होता तो शायद हम ना बैठते, लेकिन मेरा कोई ना रहने पर एक तो एबनॉर्मल बेटा है, हाँ, उसको हम ढो रहे हैं। हाँ, कम से कम वो एबनॉर्मल बेटा कलाकार था। हम अच्छे दो बच्चे का कलाकार है, प्रदीप कुमार और वंदना। हाँ, मेरा दोनों बेटा बेटी आज भी सोनपुर मेला में परिवार नियोजन ब्यूरो में मेरा बेटा बेटी का फोटो, हम अच्छे दो बच्चे में। हाँ, ऑल ओवर इंडिया का कंपटीशन हुआ था, तब मेरा दोनों बच्चा फर्स्ट आए थे। तब भी सरकार कोई ध्यान नहीं दे रहा है। हाँ,
मतलब एक कलाकार की उपेक्षा।
मैं आँख से भी लाचार हूँ और पैर से भी लाचार हूँ, हाँ, लेकिन मेरी कंठ में माँ सरस्वती विराजमान है। तब मैं आज मेरा बाल बच्चा लोग जो दान पुण्य करता है उसी से मैं गुजारा कर रही हूँ। वो मेरा एबनॉर्मल बच्चा है, उसको भी हम ढो रहे हैं। लेकिन न बिहार सरकार न सेंट्रल सरकार, कोई ने हमको ध्यान नहीं दिया।
माता जी, आपका जो बेटा है प्रदीप कुमार जो कि गायक है, वो एबनॉर्मल उसे नहीं कहा जाए, वो दुखी है अपने दुख से, आपके दुख से, वो अपने दुख से, और उसका जो प्यार में उसकी पत्नी ने जो उसे धोखा दिया वो उससे वो दुखी है। वो एबनॉर्मल नहीं है, वो दुखी है क्योंकि उसे कोई मदद करने वाला नहीं है। माँ का दुख भी उसे देखा नहीं जा रहा है, बेचारा वो भी तो बेरोजगार है। और जो समाज में गायिका का जो उपेक्षा है, समाज जो खामोश है उसके प्रति, उसके लिए भी वो दुखी है। और आप भी दुखी हैं, हम लोग भी दुखी हैं कि समाज में जो है अच्छे कलाकार उपेक्षित क्यों हैं, शोषित क्यों हैं।
बिहार में सही कलाकारों का कोई कदर नहीं है।
अच्छे कलाकारों का घर उजड़ रहा है, परिवार उजड़ रहा है, और समाज जो है खामोश है।
हाँ, परिवार उजाड़ खामोश है।
ये तो बहुत शर्मनाक बात है। गुंडा और क्रिमिनल जो है वो तरक्की कर रहा है, 10-10 मकान बना रहा है, मकान हड़प रहा है, ज़मीन हड़प रहा है, सरकार खामोश है, पुलिस खामोश है, न्यायालय भी खामोश है, जहाँ के न्याय मिलता ही नहीं न्यायालय में। लेकिन एक कलाकार का परिवार जो कि मेहनत करके कमाता है, माँ सरस्वती की सेवा करता है, उसका परिवार उजड़ रहा है, और उसका उदाहरण साक्षात उदाहरण आप है।
आपके पति की हत्या हो गई थी?
हाँ, मेरा हस्बैंड का, हाँ डॉक्टर थे।
डॉक्टर था आपका पति? जी
हाँ, डॉक्टर HP Diwakar writer भी थे, गीत गजल भी लिखते।
जी।
तू ही तू लंबे आयाम, 2 किताब मार्केट में निकल चुका था। उसी टाइम मर्डर हो गया मेरा पति का, बाराबंकी डिस्ट्रिक्ट में, यूपी।
लेखक भी थे। कहाँ पे? बाराबंकी कहाँ? पश्चिम बंगाल, यूपी में। अच्छा अच्छा।
हाँ, बहुत शरीफ इंसान थे वो डॉक्टर। गरीब को फीस भी नहीं लेता था, उल्टा अपने तरफ से दवा फल के लिए पैसा दे देता था। हाँ, उतना सीधा आदमी को मर्डर करवा दिया।
किस कारण से?
हाँ, मकान के चलते।
और मकान हड़पने के लिए।
मकान के चलते
कोई बाहरी लोग या उनका रिलेटिव?
ना, उसी का रिलेशन
ओ, सजा नहीं हुई उन्हें?
ना। अब हम ना जानते थे कि इसका परिवार इसको मार देगा। बाद में जब क्रिमिनल को अंदर कर दिया मेरा घर में, हाँ, शिव बहादुर सिंह राजपूत था, उसको अंदर कर दिया।
हम्म हम्म।
हम जाके निकाले तो रात को 1 बजे रात को ट्रैक्टर सुद्धा बम गोली लेके आया था हमको मारने के लिए। तब जा कर के हम ताला लगा के मौसी के यहाँ चले आए Patna. हाँ, मेरी मौसी थी दुर्गा देवी, सूचना जनसंपर्क गीत नाटक प्रभाग का ड्रामा आर्टिस्ट थी। हाँ, और रस्मों की जंजीर उनका लास्ट फिल्म था, उन्हीं के साथ मैं रहने लगी। हाँ, तब तलक वो मकान उस शिव बहादुर सिंह ने जेलर को बेच दिया था।
मतलब कि क्रिमिनल से उसकी दोस्ती थी।
हाँ, जेलर को बेच दिया। तो हम कहा अकेला औरत हम किस किस से लड़ाई करें।
उसमें दोनों बच्चे थे आपके?
हाँ, मेरा तीनों बच्चा था।
3 बच्चे थे आपके?
एक बेटा यहीं महेंद्रो में एक्सपायर कर दिया।
ओ, सबसे बड़ा बेटा।
हाँ, एक सबसे बड़ा, ये दूसरा है।
हम्म।
एक बेटी बम्बई में है।
वो तो बहुत खूबसूरत थी, वहाँ एक डांसर थी यहाँ Patna में ही, और कोई लेके भाग गया।
हाँ हाँ, लेके भाग गया। सुनने में आया कि ये भोजपुरी फिल्म का अभी निर्माता बना अवधेश मिश्रा, उसके साथ में है, बम्बई में है, बांद्रा में डांसिंग क्लास खोली है।
जो कोई भी लड़की को लेके भगाया है, क्या उसका परिवार खुशहाल रहेगा कभी?
ना, कभी नहीं खुशहाल रहेगा। हमको अकेला
क्या उसे नरक में जगह मिलेगा? नरक में भी जगह नहीं मिलेगा ऐसे व्यक्ति को जो किसी लड़की को उठा के ले गया है और उसकी माँ को दुखी किया है।
आज हो सकता है उसके अंडर में हो लड़की, तब ऐसा बात बोलता है, ना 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 ना, मेरा एड्रेस मत बताना, माँ बेटा दोनों पागल है। हाँ, उसको अंडर में किया है। हाँ,
आज तो इस बात से भी डर लगता है कि अपनी सुंदर बेटी को कोई व्यक्ति गीत सिखाए, नृत्य सिखाए या नहीं, इस बात से भी डर लगता है कि अपनी सुंदर बेटी को संगीत कला, नृत्य कला और गायकी सिखाए या नहीं, डर लगता है, क्योंकि समाज में क्रिमिनल्स जो है पूरा बेखौफ घूम रहे हैं और पुलिस जो खामोश है, पुलिस का समर्थन है उसे।
बहुत सुंदर थी।
अब यहाँ पर उस बिहार में उसका जोड़ा नहीं था डांस में।
कितना उम्र था उसका, आपकी बेटी का?
13 साल, 14 साल, 13 पूरा होके 14वां चल रही थी।
क्या नाम उनका?
वंदना।
वंदना। केवल वंदना या टाइटल भी कुछ था?
घर में गुड़िया।
घर में गुड़िया।
हाँ।
कहीं प्रोग्राम कर रही थी उसी समय लेके भागा या घर से लेके भागा?
97 में हम जहाँ पर रहते थे वहीं यहाँ महेंद्रू में।
कहाँ? जी।
हाँ, सुनील चौधरी का मकान में रहते थे। वो प्रोग्राम करती थी, हम जाते थे साथ ही साथ, उसको नहीं छोड़ते थे।
जी।
एक दिन क्या हुआ, अपना ले बॉक्स लेके दौड़ने लगे। हम कहने कहाँ जा रहे हो, कहाँ जा रहे हो, अभी तुरंत आ रहे हैं। वो फोन करके बुलाया, वो लड़का गाड़ी लेके बैठा हुआ था।
उसको बोला होगा कि चलो मुंबई तुमको सिनेमा में काम दिलवा देंगे, यही लोभ दिया होगा।
हाँ, ये देखे थे।
सुबह के समय लेके भागा गई थी? सुबह के समय?
वही 10-11 बजे करीब।
सुबह में।
अब ये देखो, गुंजन में देखे थे हम, ये सीरियल में चुलबुली का काम किया है। एक तो भाभी में ननद का रोल किया है। सीरियल, हाँ, सीरियल में काम करती थी,
टीवी सीरियल में अपनी माँ को वो भूल गई।
भूल गई। हो सकता है उन लोग का कंट्रोल में होगा।
हाँ,
हाँ, ये भी तो हो सकता है।
एक तरह से कहिए कैद में बुलबुल।
बहुत अच्छा तबला वाला पहले बोलता था, गुड़िया हम लोग को याद देख के तुम डांस करना, क्योंकि मुंह से तोड़ा बोल के डांस करती थी। तबला तोड़ा मतलब तबला का बोल से।
तोड़ा मतलब? ओ, मुंह से ही आवाज़ निकल।
हाँ, मुंह से, अपने मुंह से तबला का बोल करके डांस करती थी। उसके जोड़ा नहीं था बिहार में। एक ठो मर गया जो क्लासिकल डांसर था, उसने बोला कि आंटी ये आगे जाके इतना बड़ा आर्टिस्ट होगा कि मत पूछिए। बेचारा वो मर गया। हाँ, बहुत अच्छा डांसर था क्लासिकल।
आपका जीवन तो पूरा समर्पित रहा आपके गुरु जो है कला गुरु उनको, लेकिन आपका तो परिवार उजड़ गया।
उजड़ गया मेरा ना।
आपका तरक्की देखना नहीं चाहा आपका गुरु।
अगर आज मेरा आर्यन स्वामी मेरा गुरुदेव हुआ, वो तरक्की चाहता, हमको हिंट देता, नहीं पूर्णिमा तुम्हारा साथ में मैं हूँ, तुमको आगे बढ़ाएंगे हम
आज तो आप बेसहारा हैं, कोई आपका सहारा नहीं है।
ना। सिर्फ मेरी माँ, मेरी गंगा माँ, बस ये दोनों माँ सहारा है।
काली माँ और गंगा माँ।
और अनुग्रह सेवा सदन खजांची मोड़ पर, हाँ, वहाँ ट्रस्ट के अंडर है, वहाँ हमसे किराया लेता है 1500 रुपया महीना। हाँ, मैं देती हूँ, बोलता है कि ट्रस्ट का है।
अगर इस दयनीय स्थिति में भी सरकार का आंख नहीं खुला तो कब खुलेगा सरकार का आंख? ये एक इंडिया लेवल का कलाकार आज भिखारी बन के बैठी हुई है।
अपना दुख आप किससे कहिएगा, बताइए जरा। आपको तो बहुत दुख है, मतलब दुख में डूबी हुई हैं।
इसीलिए मेरा निवेदन है, कोई भी कलाकार इस पोजीशन में ना आवे, बिहार का कोई भी कलाकार।
बहुत सारे कलाकार हैं जिनका घर उजड़ रहा है, Patna में उजड़ रहा है। मैं खुद बोल रहा हूँ, सरकार खामोश है। अपना दुख किससे कहे कोई कलाकार जिसका घर उजड़ रहा है? भगवान को भी फुर्सत नहीं उनका दुख सुनने के लिए।
आजकल धर्म कहाँ है, सब तो पाप से भरा हुआ है।
कलयुग है ना, हम लोग कलयुग में रह रहे हैं।
हाँ, धर्म कहाँ है?
गंगा भी यहाँ से तो दूर चली गई।
हाँ, भाग गई।
यही पापियों का पाप धोते धोते और क्या।
हाँ, पापी लोग के चलते। वही ना, गंगा सफाई अभियान में दूरदर्शन में हमसे गवाया था, लता जी का गाना था, मैंने कॉपी किया था, राम तेरी गंगा मैली हो गई, मानो तो मैं गंगा माँ हूँ। ये दूगो सरकार तो देखा है, दिल्ली के सरकार भी देखा है, बिहार का सरकार, लेकिन इसके लिए क्या है? एक इंडिया लेवल का कलाकार आज भीख मांगे का नौबत हो गया, भीखे मांगना ना हुआ।
ना खाने को रोटी है और बीमार है तो आँख को दिखाने के लिए डॉक्टर भी नहीं है, आँख दिखाने के लिए डॉक्टर को देखने लेने के लिए पैसा भी नहीं है कि इलाज भी करवाएं।
हाँ,
तो बहुत शर्मनाक बात है।
कोई कदर नहीं बिहार में, अच्छे कलाकारों का कोई कदर नहीं। इसलिए सरकार से निवेदन मैं करती हूँ,
किन से? माननीय बिहार के मुख्यमंत्री जी से या भारत के माननीय प्रधानमंत्री जी से, किन से अनुरोध करना चाहेंगे आप?
मैं प्रधानमंत्री से अनुरोध करना चाहती हूँ, माने
जी, माननीय प्रधानमंत्री भारत के जो हैं श्री नरेंद्र मोदी जी से क्या कहना चाहेंगे आप?
यही कहना चाहती हूँ कि अच्छे कलाकारों का कदर कीजिए, ताकि फुटपैरी में बैठ के हारमोनियम न बजावें, भीख ना मांगे।
जी, भीख ना मांगे।
मैं यही निवेदन करती हूँ, आके नहीं तो आप देख सकते हैं, आपने तो देखा ही होगा, पेपर में तो हर जगह मेरा निकला हुआ है, तो आप तो जानते हैं।
सुनने में तो आया कि आप महान दानी है, हाँ?
गरीबों को उत्थान के लिए तो माननीय प्रधानमंत्री बहुत कुछ कर रहे हैं, लेकिन कलाकारों पर भी ध्यान उनको देना चाहिए, जिनका घर उजड़ रहा है, जिनका शोषण हो रहा है, जो भीख मांगने के लिए विवश हैं,
देना चाहिए। इसीलिए निवेदन है मेरा कि आप कलाकारों को फुटपैरी में बैठ के हारमोनियम बजा के खाने मत दीजिए। कम से कम मैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट का रजिस्टर्ड आर्टिस्ट हूँ, उसके लिए कम से कम पेंशन तो दिया जाए।
पेंशन की व्यवस्था हो।
इसीलिए मैं तो माँ का भक्त हूँ, मेरा गुरु तो माँ है।
माँ काली, माँ गंगा,
हाँ हाँ। जिस टाइम मेरा इंटरव्यू ऑल ओवर इंडिया में हो रहा था, मेरा गुरुजी माथा में हाथ धर के आर्यन स्वामी कसम है पूर्णिमा तुमको साज का, हमको छोड़ के मत जाना।
तो मत जाना हम बर्बाद हो जाएं तुम्हारे चरणों में। ये एक ऐसी गुरु की सेवा है।
अब कोई आता था बम्बई से कलाकार लोग, भोजपुरी माँ का फिल्म बना है, लता जी और मन्ना डे ने गाया है, आंटी आपसे गवाना चाहते हैं। गुरुजी पहले पता सा, अरे इसको HMV और टी सीरीज से फुर्सत ही नहीं है।
मतलब आपका तरक्की नहीं चाहा आपका गुरु।
कम से कम उनको ही हमको हिंट देता नहीं, पूर्णिमा तुम्हारे साथ है, हम जाएंगे बम्बई, डरना नहीं। हाँ, तो हमरो भी हिम्मत चलता, हाँ, चले जाते, उनको भी आज मदद करते हम
आज तो आपका परिवार उजड़ गया, क्या आपको मदद करने आता है आपका गुरु?
ना।
भूल गया।
भूल गया
और खुश भी होगा कि चलो इसका परिवार बर्बाद हुआ। इसे गुरु नहीं कहते, शैतान कहते हैं। क्या सही कहा मैंने?
उसको तो हम गुरु मानबे नहीं किए। पहले वो शुरुआती में बोले गुरुजी आपको हम गुरु नहीं मानेंगे, गुरु मेरी माँ है।
ऐसे गुरु से कला प्रेमियों को, जो छात्र हैं कला के, उनसे बच के रहना चाहिए। ऐसे कला गुरुओं से जो कि अपने शिष्यों का शोषण करते हैं, उनका तरक्की नहीं चाहते हैं, जिनका घर उजाड़ देते हैं और उन्हें उसी में आनंद आता है, खुश होते हैं कि इनका परिवार तो उजड़ गया, बेटी का अपहरण हो गया, बेटा जो है वो क्या कहता है दुख में डूबा हुआ है, माँ जो है बेचारी यहाँ दुख को भूलने के लिए गंगा घाट किनारे भजन गीत गा करके अपना जीवन यापन कर रही हैं, अपने दुख को भूली हुई है।
इतना जी न्यूज उछाला, हाँ कहो
सबसे बड़ी बात है ना माता जी, ये समाज ऐसा हो गया कि गरीबों से घृणा करता है लोग।
लंदन का मीडिया आई, अमेरिका का मीडिया आई। हम बोले कि गीत लेके क्या करोगे, वहाँ इंटरनेट में देंगे, हाँ, और पेपर में लीक आउट करेंगे। मेरी आवाज़ अच्छी थी तब ना लेके गया लंदन अमेरिका, नहीं तो मैं तो गरीब हूँ। आज हमको टाइटल दिया ETV Bihar ने कि बिहार की लता, वो भी 1 लाख रुपया डोनेट किया है, आज तक हमको नहीं मिला है। सब कोई हमको दुकानदार लोग, अरे आपको तो दिया है 1 लाख रुपया, कहाँ मिला?
लगता है ये झूठी घोषणा थी, ये मजाक
मजाक। एक कलाकारों के, गरीब कलाकारों को इतना मजाक नहीं करना चाहिए।
गरीबों के साथ जी। देना है तो 2 रुपया दे दो, नहीं तो मत दो, है कि नहीं?
मत दो
हाँ, क्या जरूरत है झूठा घोषणा करने का, वो भी सांसद के द्वारा।
नहीं। हाँ, कौन गीता देवी ने क्या था नाम उस सांसद।
पता करना पड़ेगा ETV के चैनल वालों से, ये वीडियो जो है उनको देखेंगे तो पता चल जाएगा उन्हें।
आज मैं इतना लाचार हूँ, हाँ, पैर से लाचार, आँख से लाचार, लेकिन माँ सरस्वती है मेरा कंठ पर।
एक मिनट, एक मिनट।
हाँ, हो सकता है माँ सरस्वती सोची कोई नहीं देख रहा है तो चलो इसका कंठ में हम वास करें।
माता जी, आप कब से गीत गाना शुरू की?
हम गीत तो पहला स्टूडेंट लाइफ ही से हम किया है।
बचपन से। आपकी माँ जी भी गीत गाती थी क्या?
नहीं, मेरा घर
तो किससे आपने सीखा गीत गाने के लिए?
उस टाइम रेडियो था, ग्रामोफोन था।
और उसी से सीखी है आप?
लता जी का बहुत प्रेमी थे बचपन से।
और बचपन से ही? जी।
स्कूल में भी गाते थे और कॉलेज लाइफ में भी गाती थी। मैं दार्जिलिंग वेस्ट बंगाल की रहने वाली हूँ। दार्जिलिंग महाकाल मंदिर का पुजारी पंडित हरिप्रसाद शर्मा का बेटी हूँ मैं।
कितने भाई बहन थी आप?
हम लोग दोनों बहन थे, लेकिन मेरा भाई नहीं था। चचेरा भाई लोग सब हड़प करके बैठ गया। अब उसमें भी हम लड़ाई करने जाएं। मंदिर है, दो दो गो मकान है, जमीन है, अब हम जाएं तो कहाँ जाएं?
और किसके लिए गाए
हाँ? इसलिए मेरा विनती है, मेरा प्रार्थना है।
आज? हाँ जी।
हाँ
आज कुछ खाई है कि नहीं माता जी? भोजन किया है आपने कुछ? नाश्ता वगैरह कुछ?
हाँ, नाश्ता कर लिए थे बेटा।
जी कर लिए। कल तो आपकी तबीयत खराब थी ना?
हाँ, कल बहुत खराब था, अभी भी मेरा माथा पकड़ा हुआ है दर्द से।
आँख से नहीं दिखता है?
हल्का, एकदम हल्का दिखता।
तब तो आपको जो आने जाने में भी दिक्कत होती होगी, कहीं ठोकर भी खा के गिर सकती हैं आप?
हाँ नहीं, हाँ धीरे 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 किनारे किनारे जाती हूँ।
अकेले जाती हैं।
हाँ, बेटा हारमोनियम ले लेता है।
हाँ, तो आपको तो कोई पकड़ता नहीं है, आपका तो बेटा हारमोनियम लेके जाता है।
हम हाँ, वो तो बेचारा।
और खजांची रोड यहाँ से काली मंदिर से जाना पड़ता है पैदल आपको, इस कड़ी धूप में पैदल।
हाँ
तो कभी ऐसा भी हुआ कि आप गिर गई सड़क पे?
हाँ, सरकार से मेरा यही निवेदन है, अनुग्रह सेवा सदन ट्रस्ट के अंडर में है, कृपया हमसे किराया न ले वहाँ का मैनेजर।
हाँ जी। हम्म हम्म हम्म। जी
बस हमारा यही विनती है। किराए का 1500 रुपया बचत होगा, खुदा न खास्ता हम बिछौना पड़ गए तो पैसा हमको काम देगा।
जी जी।
इसीलिए मेरा विनती है कि हमसे न ले अनुग्रह सेवा सदन का ट्रस्ट का जो मैनेजर है।
Amritnidhi News की ओर से आप देख रहे हैं, यह एक पीड़ित महिला गायिका जो कि बहुत ही दुखी है, शोषित है अपने कला गुरु के द्वारा ही, और इनका परिवार पूरा उजड़ गया और सरकार की ओर से, केंद्र सरकार, राज्य सरकार की ओर से कोई भी इसे सुविधा नहीं मिली है। तो विशेष रूप से इनका आग्रह भी है राज्य सरकार और केंद्र सरकार से, विशेष रूप से माननीय प्रधानमंत्री जी से, कि इनके जैसा किसी भी कलाकार का परिवार न उजरे। साथ ही साथ जो असहाय कलाकार गायिका हैं उनके कल्याण के लिए योजनाएं लागू हों और उन्हें वृद्धावस्था में पेंशन वगैरह भी दिया जाए, ताकि वो वृद्धावस्था में भगवान का नाम लेकर कम से कम रूखी सूखी रोटी खाकर भी जीवन यापन करे और गीत गाकर समाज सेवा करे।
हे माता,
निकाल के दीजिएगा, उसमें से निकाल के दीजिएगा। माता जी, एक श्रद्धालु भक्त आई हैं आपको कुछ देने के लिए,
अच्छा बेटा,
थोड़ा साइड हो लीजिए। लीजिए माता जी, साड़ी है।
अच्छा
उठा दीजिएगा।
सदा सुहाग।
अपना नाम बता दीजिए उनको।
मेरा नाम रेखा देवी है।
रेखा देवी, कहाँ रहती हैं?
पत्थर कबाड़ी टेकारी रोड।
पत्थर की मस्जिद के पास। अच्छा, ठीक है।
हाँ, टेकारी रोड। ये भी लीजिए माता।
अच्छा, खुश रहो, सदा सुहागिन रहो बेटी। मेरा बाल बच्चा सबका मनोकामना पूर्ण हो, रोजी रोजगार में बरकत हो, काया सदा निरोग रहे मेरा बाल बच्चा सबका, ये माँ का आशीर्वाद है।
हाँ माँ जी, फिर हम आपके पास आएंगे माँ जी। लीजिए माँ जी, जो मन पड़ रहा हम आपको दे रहे हैं।
अच्छा हाँ ठीक है बेटा, तुम्हारा मनोकामना पूर्ण हो।
अच्छा आशीर्वाद दीजिए हमको। हाँ। हाँ माँ जी।
तुम करती क्या हो?
हम घर में रहते हैं माँ जी, दो ठो बेटा है।
तुम्हारा पति
पति प्राइवेट जॉब करते हैं।
उसी में रोजी रोजगार में बरकत होगा, ये माँ का आशीर्वाद है।
हाँ माँ जी। हाँ जरूर माँ जी।
हाँ, ये माँ का आशीर्वाद लग जाता है।
मेरा दोनों बेटा का नौकरी लग जाएगा तो हम जरूर आपके पास आएंगे माँ जी।
हाँ जरूर, उसको बोलना कि कर्म करते जाओ, घबराना नहीं, हिम्मत नहीं हारना। आज हम 75 बरस का उम्र हो गया, हम हिम्मत नहीं हारे हैं।
नहीं यार,
हाँ, हिम्मत नहीं हारे। देखिए बेटा ऐसा उम्र है तो हम क्या करें, जो कमा के खिलाने वाला लड़का ऐसा हो गया।
ऐसा हो गया, सही बात है माँ जी।
हाँ, वो एक ठो लड़की के चक्कर में, बंगालनी थी डांसर भद्रेश्वर की, मना किए थे कि
हम आपका यहाँ बैठ के आपका कहानी सुन रहे हैं, बहुत दुख हुआ आपका बारे में सुन के।
क्या करें, सच्चाई के मार्ग में जो चलता है ना उसको यही कष्ट होता है, यही कष्ट होता है।
हाँ सही बात बोले माँ जी, उसको कष्ट होता है। और शैताने लोग सुखी से रहता है।
आज अगर शैतान होते ना तो हम कहाँ से कहाँ पहुँच जाते,
पहुँचे रहते, सही बात है।
लेकिन नहीं। आज भी मैं कंठे बेच के खा रही हूँ।
अरे
इधर रहने से कोई देख ले सुन ले 10 गो मैटर हो जाता है।
गाना तो सुनी हो ना?
अब हम सब बैठे उन लोग पर्सनल टॉक कर रहे
हाँ
नहीं माँ जी, हम पहली बार आपको देख रहे हैं माँ जी।
हैं। कीजिए आप लोग पर्सनल टॉक, हम यहीं पर रहते हैं।
अच्छा, हम सुना
ठीक है माँ जी।
पर्सनल टॉक
नहीं कोई बात नहीं माँ जी, आप आराम से बैठिए।
गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है।
सुना देंगे।
ना ठीक लगा एरिया में फिर पहचान आ जाए, चेहरा में
बस आशीर्वाद दीजिए हमको अच्छा सा।
हाँ जरूर।
आ जाए, फोटो में आ जाए,
क्या करे बेटा, ये ना जानते थे उतना बड़ा घर का बेटी, हाँ उतना डॉक्टर पति का आज ये मुसीबत।
है ना।
मुसीबत आपका ये गति, हम लोग का क्या हाल होगा सोचो।
भजन सुन लीजिए इनका गीत आपके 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 स्वागत में है।
हाँ सो।
मानो तो मैं गंगा माऊं, ना मानो तो बहता पानी, मानो तो मैं गंगा माऊं, ना मानो तो बहता।
Amritnidhi news, YouTube, Patna, Bihar.